हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में, जिसमें हम physics class twelve chapter number one में उपस्थित विद्युत फ्लक्स यानी कि विद्युत फ्लक्स के बारे में समझेंगे। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विद्युत फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स क्या होता है इसका डेफिनेशन देख लेते हैं, यानी कि परिभाषा देख लेते हैं। किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी पृष्ठ से होकर गुजरने वाली वाली विद्युत बल रेखाओं की संख्या को उस पृष्ठ के बद्ध विद्युत फ्लक्स कहते हैं। इसे फाई ई से प्रदर्शित करते हैं। यह एक अदिश राशि है। ठीक, अब समझते हैं। ये देखिए, ये कोई विद्युत क्षेत्र है। क्या है? विद्युत क्षेत्र। इसमें उपस्थित कोई पृष्ठ है, इसमें कोई पृष्ठ उपस्थित है। ठीक, इस पृष्ठ से क्या बोला है, पृष्ठ से होकर, यानी ये जो जा रहा है इस पृष्ठ से होकर यहाँ से जो निकलने वाले विद्युत बल रेखाएं होंगी, विद्युत बल रेखाएं, रेखाओं की संख्या, विद्युत बल रेखाओं की संख्या, इनकी जो संख्या होगी वो क्या होगा, विद्युत फ्लक्स। उसी को हम विद्युत फ्लक्स कहते हैं। और जो विद्युत फ्लक्स होता है उसे फाई ई से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि दर्शाते हैं। ठीक, और यह क्या है, अदिश राशि है, अदिश राशि। ठीक, यहाँ तक सबको क्लियर है? उम्मीद करता हूँ क्लियर होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। यही जो मैंने अभी बताया है ये वही है। विद्युत क्षेत्र है जिसमें कोई पृष्ठ है जिसमें से विद्युत बल रेखाएं निकल रही हैं। अब इसका सूत्र देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं, सूत्र। ठीक, तो इसका जो सूत्र है ये होता है फाई इक्वल टू समाकलन एस ई इंटू डी एस। अब ये जो समाकलन एस का चिन्ह है इसका मतलब होता है ये पूरा पृष्ठ, ये पूरा पृष्ठ जो पूरा बड़ा सा है, लेकिन ये जो डी एस है ये है ये छोटा सा पृष्ठ। तो पहले इस पृष्ठ का विद्युत फ्लक्स निकालने के लिए हम इस सूत्र का प्रयोग करते हैं। ठीक, जिसका एक और सूत्र होता है phi equal to E S cos theta.
ठीक, इसको समझते हैं। यदि ई व ds के बीच कोण थीटा हो तब, यानी कि यदि ई, ई क्या है, विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र है, और ds अल्पांश क्षेत्रफल यानी कि अल्प क्षेत्रफल, ठीक, इस बड़े क्षेत्रफल में एक छोटा सा हिस्सा, इनके बीच का क्या हो, इनके बीच कोण थीटा हो तो, इनके बीच अगर कोण थीटा है तब क्या होगा, फाई ई इक्वल टू समाकलन E D S cos theta, तब phi E equal to E cos theta D S का समाकलन करेंगे तो हमारे पास कौन सा सूत्र आएगा, ये phi equal to E S cos theta. ठीक, बढ़ते हैं आगे। देखिए जब यस इक्वल टू समाकलन यानी इंटीग्रल डी एस है तब ये किस लिए है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल इस ये है, तो इसका मतलब जो यहाँ पे अभी सूत्र देखे हैं फाई ई इक्वल टू क्या देखे हैं, phi equal to E D S cos theta. ये जो सूत्र है ये सूत्र किसके लिए है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, इसके लिए। अब इसका एसआई मात्रक देख लेते हैं। एसआई मात्रक किससे देखेंगे, जो अभी सूत्र लिखे हैं अल्पांश डीएस के लिए, फाई इक्वल टू समाकलन एस ई इंटू डी एस से, इंटू डी एस से, ठीक, इक्वल टू, अब देखिए ई का मात्रक, ई का मात्रक यानी कि विद्युत क्षेत्र का मात्रक, डी एस का मात्रक यानी कि डी एस क्या है, हमारा क्षेत्रफल है, तो क्षेत्रफल का मात्रक, ये जो है मात्रक ये एसआई मात्रक है, ठीक, ये ध्यान दीजिएगा। ई का जो मात्रक होता है यानी विद्युत क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम, इंटू डीएस का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर ही होता है। तब क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। ठीक, यहाँ तक क्लियर है, बढ़ते हैं आगे।
ठीक। और इसकी विमा, किसकी विमा? विद्युत फ्लक्स की विमा कैसे ज्ञात करेंगे? तो एसआई मात्रक से। एसआई मात्रक इसका होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। इससे हम क्या ज्ञात करेंगे? विमा। न्यूटन का विमा यानी कि बल की विमा एम एल टी पर minus two into metre, metre square की विमा एल स्क्वायर, क्योंकि इसमें लेंथ आएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक। और प्रति कूलाम, कूलाम की विमा क्या होती है? ए टी, ठीक। यहाँ से हो जाएगा एम एल थ्री टी पर माइनस थ्री ए पर माइनस वन, ये इसकी विमा हो जाएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसके पीडीएफ नोट्स के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा। और अगर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो भी कर लीजिएगा। चैनल का नाम है learn with Sandeep all subjects. तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।